अब उसमें दो तिन चीज़े अभी एंस हॉस्पिटल का जो डेटा है ना मतलब इसने पूरे पेशन्स के डेटा ले लिए पेशन्स का डेटा ले लिए अब पेशन्स का डेटा मिलने के बाद पेशन्स की प्राइवसी ब्रीच हो गई तो अगर मेरे मेरे को कुछ तकलीफ है मैंने हस्पिटल में दिखाया मेरे रिपोर्ट यह किसी और को दिखाने शकते डॉक्टर वो प्राइवसी होती है तो यह लीगल केस हो जाएगा वो यह समझ रहे हो एक तो वो है तो वो लीगल केस के वजह से जगड रहे हैं कि मैं आपने डेटा नहीं रखा है को लेना देना नहीं मेरा डेटा लीक हो गया तो मैं प्र बढ़ी चीज हो गया उपर से एंस यानि ऑल इंडिया मेडिकल आस्सोसिएशन वाला गवर्मेंट सकता हैं तो हाँ कर सकूत हैं कि आपने सुना है वायरस रांसम वेर तो एक तो हैकर के डेटा बेचा नहीं होगा उन्हेंने क्या होगा राइंसम्वेर डाल दिया होगा अब हो एम्स खुद ही लॉग नहीं कर पाएंगी उनका डेटा देखने ही पाएंगे इसमें आपको खुद की ही पेशंट का डेटा देखना है गया तो वो बोले हां देखना है तो बोले का 60 लाग रुपे दे एक करोड रुपे दे डेटा ने तो रैंसम्वेर है क्या वो कौन सा है एम्स है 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 कि कौन सा है एक है कर से फर्स्ट एक्टिविटीज है एम्स एक डेली एंप 11 दिन शुरू एंडिजिटल से वा है फॉरंसिक इमेज से एंडे देखो रैंसम्वेर है मैंने अभी बोला मुझे पता भी नहीं था यह बहुत यह बना हुआ वायरस है आप भी यूज़ आप के अगर हो रिमोटली इनकी पाइंकी पीशी में रैंसमवेर ढाल दो तेरा जो डेटा है ना वो तूभी ने देख सकता चलो मेरे को अक्कल नहीं मैं भी नहीं देख सकता मैं मैं तो लेके रखूगा ने डेटा एक करके मेरे पास रख लो मैं मेरे को भी नीचे यह वायरस डालोगा और निकालना मुझे आता है बस मैं ही निकाल पाऊंगा मेरे पास यह encryption की है जिससे वो फिर से decrypt हो जाएगा इतना simple virus है अब यह attack हो गया इस पर आप इसको पैसे देने पड़ेंगे या अगर इसने कोई security से किया होगा अब aims का जो data है ना किसी PC में होगा और PC का जो malware या फिर वायरस protection होगा antivirus होगा किसी company को देना पड़ता है बड़ा data है बड़ा server है पूरा तो किसी बड़े company को जो just security company को यह दिया होगा ना वो handle करेगा इस case को